किसी गाँव में एक बूढ़ा और बुढ़िया रहते थे। उनके कोई संतान नहीं थी। उनके पास एक तोता था। वे उसे ही अपने पुत्र की भांति मानते थे और लाड़ प्यार से उसका पालन पोषण करते थे। उन्होंने उस तोते का नाम चंद्रसखा रखा था। चंद्रसखा धीरे धीरे बड़ा हो गया। वह तरह तरह की बोली बोलने लगा। जब कोई घर में आता, वह उसका स्वागत करता और जब वह चला जाता तो वह उसकी आवाज़ की नकल करके दिखाता। कभी वह बहुत देर तक नाच दिखाता रहता। इस प्रकार वह बूढ़े और बूढ़ी का खूब मनोरंजन करता था। वे लोग भी उसे बहुत प्यार करते थे। बूढ़ा बगीचे से आम और अमरूद तोड़कर लाता था और बुढ़िया चंद्रसखा को गोद में बैठाकर खिलाती थी। एक दिन चंद्रसखा ने बूढ़ी से कहा,
दादी माँ दादी माँ, मैं अपने मित्रों के साथ जंगल में फल खाने जाऊँगा।
ठीक है, मगर पहले अपने दादा से पूछ लो। चंद्रसखा दादा के पास गया और बोला,
दादाजी, मैं अपने मित्रों के साथ फल खाने जंगल में जाऊँगा।
बेटा, फल तो मैं तुम्हें बाग से तोड़कर ला दूँगा, जंगल में जाकर क्या करोगे?
चंद्रसखा जिद करते हुए बोला,
नहीं दादाजी, मैं आज बाग के फल नहीं खाऊँगा। मैं जंगल में जाकर फल खाऊँगा। इस बहाने थोड़ा घूम भी लूँगा।
अच्छा, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन घूमकर जल्दी लौट आना। जब तक नहीं आओगे तब तक हमें तुम्हारी चिंता लगी रहेगी।
बूढ़े की अनुमति पाते ही तोता अपने मित्रों के साथ जंगल की ओर उड़ चला। सभी मित्र उड़ते उड़ते घने जंगल में पहुँच गए। चंद्रसखा सबके आगे आगे उड़ रहा था। उसने जंगल में तरह तरह के फलों के पेड़ देखे। वह अपने मित्रों से बोला,
मित्रों, अब हम बहुत घूम चुके हैं। मेरे पेट में तो भूख के मारे चूहे कूदने लगे हैं। सामने बहुत से फल के पेड़ भी दिखाई दे रहे हैं। चलो सब लोग आराम से फल खाएँ।
सभी तोते फलों पर टूट पड़े। चंद्रसखा भी एक से दूसरे पेड़ पर जा जाकर फल खाने लगा। जब उसका पेट भर गया तो उसने देखा कि सामने अमर फल का पेड़ है। वह तुरंत समझ गया कि यदि कोई बूढ़ा आदमी इस फल को खा लेगा तो वह युवा और दीर्घजीवी हो जाएगा। उसने सोचा कि वह चुपचाप इस फल को ले जाकर अपने दादा दादी को खिला देगा। उसने फल तोड़ लिया और चोंच में दबाकर अपने घर की तरफ़ उड़ चला।
रास्ते में एक तालाब पड़ता था। उसका जल बहुत मीठा और शीतल था। चंद्रसखा के मित्रों ने कहा कि वे सब लोग इस तालाब में नहाकर अपने अपने घर जाएंगे। सभी तोते तालाब में नहाने लगे। चंद्रसखा ने अपनी चोंच का फल तालाब के किनारे एक झाड़ी में रख दिया और नहाने लगा। उस झाड़ी में एक विषधर सांप रहता था। उसने अपना विष उस फल में डाल दिया। चंद्रसखा को इस बात का कोई पता ही नहीं चला। उसने नहाने के बाद फल चोंच में दबाया और घर आ गया। घर आते ही वह बूढ़े से बोला,
दादाजी देखिए मैं आपके लिए क्या लाया हूँ।
क्या लाए हो?
मैं आपके लिए अमर फल लाया हूँ। इसे खाते ही आप युवा और अमर हो जाएंगे। जल्दी से इसे खा लीजिए।
बूढ़े ने तोते से फल ले लिया, किंतु उसे कुछ संदेह हुआ। उसने उस फल के दो टुकड़े किए और एक टुकड़ा अपने कुत्ते को खिलाया। कुत्ता उसे खाते ही मर गया। यह देखकर बूढ़े को बहुत क्रोध आया। उसने सोचा कि उन्होंने जिस तोते को इतने प्यार से पाल पोस कर बड़ा किया, वही उसे मार डालना चाहता है। बूढ़े ने तोते को पकड़ा और उसकी गर्दन ऐंठ दी। चंद्रसखा तड़प कर मर गया। बूढ़े ने दूसरा टुकड़ा आंगन के एक कोने में फेंक दिया। कुछ दिनों बाद वहां एक पौधा उगाया। समय आने पर उस पेड़ पर बहुत फल लगे। एक दिन बूढ़े और बुढ़िया में झगड़ा हुआ। बूढ़ा किसी बात पर नाराज होकर बुढ़िया से बोला,
तुम अभी मेरे घर से चली जाओ।
तो बूढ़ी ने रोते हुए कहा,
जब मैं युवती थी तब तुम मुझे बहुत प्यार करते थे। अब मरने का समय निकट आने पर मुझे घर से निकाल रहे हो। अब मैं कहाँ जाऊं? मेरे लिए मर जाने के सिवा कोई उपाय नहीं है।
इतना कहकर बूढ़ी रोते हुए पेड़ के पास गई और उसने उसका एक फल तोड़कर खा लिया। वह सोच रही थी कि विष वाला फल खाने के कारण उसको मृत्यु हो जाएगी, किंतु हुआ ठीक इसके उल्टा। वह बूढ़ी से युवती बन गई। उसे बहुत आश्चर्य हुआ। उसने एक फल तोड़ा और बूढ़े के पास जाकर कहा,
देखो, झगड़ा खत्म करो। मैं फल खाकर युवती बन गई हूँ, तुम भी यह फल खाकर युवक बन जाओ।
बूढ़े ने फल खा लिया। खाते ही वह युवक बन गया। बूढ़ा बूढ़ी युवक युवती बनकर बहुत खुश हुए। उन्हें बस यही दुख हुआ कि उन्होंने बिना सोचे समझे चंद्रसखा को मार डाला। वे दोनों चंद्रसखा की मृत्यु का अपने आप को अपराधी मानकर पश्चाताप करते रहे।
विशेष, पश्चाताप की अग्नि में जलने से अच्छा है हर कार्य को भली भांति विचार विमर्श करके ही उदार हृदय से आचरण करें।